तो हेलो एवरीवन, वेलकम टू जी एस टैंग, जी एस टैंग में बहुत-बहुत स्वागत है आपका, जहां हम डिसकस कर रहे हैं इंटायर कंप्यूटर साइंस, जो क्लास फुली डेडिकेटेट होती है हमारी BPSC-TRE 3.0 के लिए, तो यदि आप भी BPSC-TRE 3.0 में कंप्यूटर साइंस की तयारी करने हैं, तो आज और अभी इसी वक्त जुट जाएए, जी एस टैंग चैनल से अपने तयारी को और बूस्ट करने के लिए और इन्हेंस करने के लिए, तो यहीं बात करते हैं हम लोग पिछले सेशन की, तो पि डिसकस करेंगे moderate to high level के questions, तो यदि आपने part 1 को miss किया है, किसी भी कारण से, तो पहले जाकर आप पहले part 1 देखेंगे, उसके बाद part 2 देखेंगे, क्योंकि पहले basic questions आने जरूरी हैं, उसके बाद heart questions, high level questions होते रहते हैं, ठीक है, तो पहले आप part 1 देखेंगे, फिर part 2 देख और response ज़्यादा अच्छा रहेगा, तभी हमको पनाने में भी आपको मज़ा आएगा, ठीक है, और subscribe अभी तक भी आपने नहीं किया है, तो subscribe कर लीजिए, एकदाउं free है subscribe करना, और bell आइगन को भी प्रेस कर दिए, ताकि हर एक update आपको सबसे पहले मिले, और साथ ही साथ, पूरा session देखने के बाद मुझे comment करके आप जरूर बताएंगे कि आपको ये session कैसा लगा, आप लोग comment करते नहीं है, बढ़ चार के हिस्सा लीजिए, comment कीजिए, और बताइए कि आपका पूरा overall experience कैसा रहा पूरा session देखने के बाद, ठीक है, तो आईए, नजर डालते हैं आज के पहले question पर, तो आज का जो पहला question है, वो कहता है कि which of these, which of these is a standard interface for serial data transmission, यानि कह रहा है कि standard interface आपसे पूछ रहा है serial data transmission के लिए, और आपके options है, ASCII, जिसको आसिक ही बोलते हैं आप, RS232C, 2AB, Centronoics, more than one of the above, none of the above. ठीक है, ISCII, पता है आपको क्या, American Standard Code for Information Interchange, ठीक है, anyhow, आप full form हर एक term का ध्यान में रखेंगे, जितना भी term हम आपसे discuss करते हैं, सारे full forms आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है, और इस question का जो correct answer है, वो है option B, RS232C, अब यह होता क्या है, तो जो आपका RS232C है, वो simply एक standard interface है, क्या है वो? एक standard interface है, किसके लिए? for serial data transmission, for serial data transmission और protocol, किसके किसके बीच? protocol between DTE, DTE and DCE, चीक है, DTE और DCE, तो DTE होता क्या है basically, तो DTE क्या होता है, data terminal equipment, data terminal equipment, ठीक है, और DCE क्या होता है, DCE होता है, data communication equipment, equipment, data communication equipment, तो simply यह होता क्या है, यह आपका एक standard interface होता है, data transmission के लिए, और protocol between किसके किसके, DTE और DCE के, तो यह बात हो गई RS232C की, अब RS का क्या मतलब है, RS का भी तो कुछ मतलब होगा ही न, इसका मतलब होता है, recommended standard, recommended standard, ठीक है, और जो C दिख रहा है न, वो version है आपका, जो last time में आपको C दिख रहा है, वो C आपका version है, ठीक है, पूरा clear है बात, एकदम हम explain करते चल रहें, कोना-कोना भी नहीं छोड़ेंगे, एकदम question का जो core part है न, वो हम सब कुछ discuss कर देंगे, एक भी point आपका छुटेगा नहीं, ठीक है, यह हमारा वादा है, समझ गया है तक, next, अगला आपसे पूछ रहा है, कि which type of topology is the best suited for large businesses, which must carefully control and coordinate with operations of distributed branch outlet, यानि simply आपसे पूछ रहा है, कि वैसा type of topology, जो बड़े-बड़े business के लिए suit करता है, simply यह पूछ रहा है, बाकी तो कुछ extra बात लिखी रहती है, यह question में, ठीक है, तो simply आपको पताना है, कि जो बड़े-बड़े businesses होते हैं, उसके लिए best topology काउन सा है, option है आपके, ring, mace, tree, star, more than one of the above, none of the above, तो आपको पता है कि topology क्या होता है, topology जो होता है, वो physical और logical arrangement होता है, क्या होता है, physical and logical arrangement of nodes, किसका, nodes का, और connection का, कहां पे, in, एक network में, ठीक है, यह आपका क्या होता है, topology होता है, और topology कितने type का होता है, 5 type का होता है, यह पिछले class में भी मैंने अब उसे discuss किया था, क्या-क्या, bus topology, t मतलब topology, ठीक है, bus हो गया, ring, r-i-n-g, ring, फिर, tree, star, और, mace, ठीक है, इतने types of topology है, और best suited topology for business क्या है, वो आपका star है, अब आपके मन में आ रहा हो कि यह star को ही क्यों मानते हैं, ठीक है, इतने सारे topologies हैं, लेकिन star जो है, वो best suited क्यों है, तो वो इसलिए है, क्योंकि यह simple होता है, ठीक है, it is simple to control और coordinate between, अहां कहां, central computer, ठीक है, जैसा है कि आपको पता है कि एक central computer होता है, और यहां यहां से क्या होता है, यह central से ही control होता है, तो simple हम इसमें कह सकते हैं, कि it is simple to control or coordinate from central computer, यह आपका क्या होता है, central computer, बात समझ में आ गया, समझने में कुछ दिक्कत यहां तक नहीं होना चाहिए आपको, ठीक है, तो यहरे point, आगे बर है, next, question number 3, which of the following transmission direction, listed is not a legitimate channel, यानि कि simply आप से पुछ रहे है कि इसमें से कौन सा जो mode of communication है, वो invalid, legitimate नहीं है, simplex, half duplex, full duplex, double duplex, more than one of the verb, none of the verb, अब देखिए, पहले जांते है mode of communication के बारे में, जिसमें पहला कहारा, simplex, तो simplex के case में क्या होता है, कि information तो send होता है, लेकिन, एक direction में, information जो है, तो एक direction में आपका भेजा जाता है, इसलिए, इसका दुसरा नाम क्यहा है, एक direction की बात करें, तो इसका जैसे आपका keyboard आप यूज करते है computer में, उसमें क्या होता है, कि एक ही direction में नहीं होता है, कि आप प्रेस किये यहां से button, आपको screen पर दिख गया, बस ऐसा तो नहीं है, तो keyboard क्या है, simplex का एक example है, half duplex के case में क्या होता है, इसमें जो communication में information जो send और receive होता है, वो दोनों side में होता है, लेकिन एक time पर नहीं होता है, यानि कि information जो send और receive होता है, वो एक साथ नहीं होता है, यानि कि दोनों direction में एक साथ, एक साथ नहीं होता है, ठीक है, जैसे कि example में walkie talk के, तो walkie talk की लोग जो views करता है, तो क्या होता है कि एक side से बोल दिया, फिर दूसरे side से बोला, यह ऐसा नहीं होता है, तो यह किसका example वाकिट हो की, half duplex का, full duplex का case में क्या होता है, कि उसमें communication जो होता है, उसमें information send or receive होता है, वो दोनो end पे at a time होता है, जैसे कि sender end और receiver end, दोनो end पे at a time होता है, यह छोड़ते है, simultaneously, जैसे example में mobile, mobile में क्या होता है, जब आप बात करते है mobile से, उधर से भी बोल रहे है, दोनो side है, आप एक साथ communication हो रहा है, है कि नहीं, तो वो किस में आ गया, वो full duplex में आ गया, तो यह तीनों तो होता है, लेकिन not a legitimate, वो आपका double duplex, यह कुछ ऐसा होता न नहीं है, ठीक है, simplex होता है, half duplex होता है, full duplex होता है, लेकिन double duplex नहीं होता है, ठीक है, और full duplex में mobile हो गया, telephone हो गया, यहीं साब आता है, समझ में आ गया बात, पूरा point clear है, मुद्दा clear, next. अगला आपसे पुछ रहा है, question number four, parity bits, are used for which of the following purpose, parity bit का use, किस purpose के लिए किया जाता है, यह आपसे पुछा जा रहा है, option है, encryption of data, to transmit faster, to detect errors, to identify the user, more than none of the above, none of the above, आज के जो question है, उसके standard काफी high है, ठीक है, पहले ही मैंने बता रखा है, कि आज के question हो, moderate to high है, तो standard काफी high है, आ फोरा साब का दिमाग का exercise होते रहेगा, ठीक है, चलिए, देखते, parity bits के लिए, use किसमें किया जाता है, तो parity bits के बारे में अगर हम बात करें, तो parity bits का simply use होता है, error detection के लिए, इसका use किया जाता है, for block of codes, code में ही error detect करेगा, ना, इंसान में तो नहीं करेगा, block of codes, ठीक है, और बात करने कि इसमें value कौन-कौन सा होता है, तो इसमें 0 या 1, यह इसी value पे काम करता है, ठीक है, parity bits आपका, और पुछे किसका दूसरा नाम क्या है, parity bits का, तो parity bits का, also known as, लिखेंगे, also known as, check bit, क्योंकि काम ही है, इसका क्या, error detect करना, check करते रहता है, तो दूसरा नाम इसका क् check bit, यह सा point आप ध्यान में रखेंगे, और किसके लिए उसके आता है, error को detect करने के लिए, ठीक है, C is the right answer, clear point, समझने में कुछ दिखता नहीं होना चाहिए, next, question 5 कह रहा है कि a collection of hyperlinked document on the internet forms what, जो hyperlinked document के collection of internet वो क्या बनाते हैं, worldwide wave, जिसको SWOT में www बोलते हैं, email system, mailing system, hypertext, markup language, जिसको SWOT में HTML बोलते हैं, more than none of the above, none of the above, पताए, correct answer इसका क्या हो जाएगा, तो जो collection होते हैं, hyperlinked document को, जो internet पे बनते हैं, वो क्या होते हैं, worldwide wave, that forms on internet forms, क्या करता है, www को internet form करता है, और पूछे कि www का आविस कार किस ने किया था, तो वो किये, method, Sir Team Burns, Burns Lee, Sir Team Burns Lee के दुवारा किया गया था, साल को यह आप से पूछे, तो 1989 का समय था, ठीक है, अब इससे ज़्यादा आपको जानने की जल्वत नहीं है, ठीक है, clear है बात, आगे बर हैं, next, HTTP का full form क्या है, simply आप से यह पूछा जा रहा है, full form से आपको ध्यान देना है, हम बार बार हर क्लास में बोलते हैं, ठीक है कि full form से आपको ध्यान देना ही देना है, option आपके, hyper terminal tracing program, hypertext tracking protocol, hypertext transfer protocol, hypertext transfer program, more than none of the above, none of the above, तो HTTP होता क्या है, उसका use किसके लिए किया जाता है, HTTP का, simply हम usage को जानते हैं, तो HTTP का use क्या जाता है, इसको आपको लिखेंगे कि used to load wave pages, ठीक है, किसके use से, using hypertext link, using hypertext link, यानि कि simply हम बोलें, तो जो HTTP है, इसको use किया जाता है, वेब पेज को load करने के लिए, और किसके मदद से, hypertext link के मदद से, और इसका full form क्या होता है, hypertext transfer protocol, HTTP, C is the right answer, ठीक है, C इसका बिलकुल सही जवाब है, clear है पुद्दा, आगे बर है, next, Question 7 कह रहा है कि, अब proxy server is used as computer, proxy server को computer के तौर पे use कहता है, किस चीज के लिए, with external access, acting as a backup, performing the file handling, accessing using permissions, more than one of the evap, none of the evap, proxy server का use क्यों किया जाता है, किसके साथ use किया जाता है, यह आपसे पूछा जा रहा है, तो हम बात करें, पहले जानेंगे कि proxy server होता क्या है, वो जानेंगे, तो फिर आपको clarity ज़्यादा मिल जाएगी, फिर हम को answer बताने का जरूरत भी नहीं परेगा, सायद, तो simply हम बोलें, तो proxy server is a computer, यह क्या होता है, simply, नाम भी क्या लगा हुआ है, server लगा हुआ, तो server किसे बनेगा, computer रहेगा न उसमें, तो यह क्या होता है, एक computer होता है, जो की act करता है, that acts as gateway, gateway के तरह यह काम करेगा, acts as a gateway, और किसके किसके बीच gateway, user का जो computer है, user's computer, और internet के बीच, ठीक है, तो simply, जो proxy server होता है, वो as a gateway काम करता है, user के computer और internet के बीच में, ठीक है, और यह किसके साथ user के एता है, external access के, with external access, a is the right answer, अब देखिए, simply आप proxy term भी सुने होंगे, कही न कहीं जरूर सुने होंगे, सुनते हैं कि हम proxy use करते हैं, तो proxy server, यहाँ पर बात हो रही है, proxy app हो गया, ठीक है, तो उसका use किया ही इसलिए जाता है, ताकि आप जो block website है, ठीक है, जो blocked website है, उसको आप access कर सके, यानि कि उस blocked website को unauthorized access आप कर सके, उसके लिए आपको proxy का use किया जाता है, और proxy app में साथ नाम भी होता है, कि PSI, PHONS, iPhone एक आप भी आता है, तो बहुत सारे proxy apps होते हैं, ठीक है, जो तो आजब VPN आप use करते हैं, उसमें क्या काम होता है, proxy कहीं काम होता है, अब समझ में आगे है पुरा कि कैसे उसमें घुसना है हमको, जो blocked website उसमें घुसना है, लेकिन अगला question, arch number यह कह रहा है, कि कौन सा software का use किया जाता है, external access को prevent करने के लिए, firewall, gateway, router, virus checker, more than one of the above, none of the above, तो firewall का use किया जाता है, prevent करने के लिए, किसका use किया जाता है, firewall का use किया जाता है, firewall के बाले में हम एक filter के तोर पे यह काम करता है, और किसके लिए, network के लिए, ठीक है, हमारे personal काम के लिए, network के लिए, gateway का use क्यों किया जाता है, gateway का use किया जाता है, दो different network को connect करने के लिए, गेटवे का यूज किया जाता है करने के लिए ठीक है और राउटर क्या होता है जो घर पे आप लगाते है राउटर एक गेटवे होता है और एक ब्रीज होता है ठीक है गेटवे होता है और एक ब्रीज होता है ब्रीज का यूज कियाता है दो सेम नेटवर्क को कनेक्ट करने क लिए और router का यह उसके लिए करते हैं इंटरनेट चलाने के लिए wifi कनेक्ट करते हैं किसके थो router के थो करते हैं कि नहीं virus चेकर क्या करेगा virus को चेक करेगा clear है पूरा मुद्धा आगे बरहें next question number 9 कह रहा है कि which of the following best describes uploading information इसमें से कौन सा point है वो uploading information को सबसे अच्छे से describe कर सकता है sorting data on disk drive sending information to a host computer receiving information from a host computer sorting data on a hard drive more than none of the above none of the above बताइए correct transfer इसका क्या हो जाएगा तो uploading information को जो best describe कर सकता है वो क्या हो जाएगा कि sending information to host computer upload की बात हो रहा है तो upload के case में क्या होता है हम लोकल से server तक इसको पहुंचाते हैं ठीक है और download के में क्या होता है कि server से local computer में लाते है समझ में आ गया है local करने का मतलब कि आपका अपना personal और server करने का मतलब cloud की बात हो रही है ठीक है clear है बात B is the right answer फोड़ा सा आप भुद्धी लगा देंगे फोड़ा सा common sense लगा देंगे question अपका बन जाए उतना भी नहीं है question 10 कह रहा है कि which one of the following is the most common internet protocol most common internet protocol कौन सा है html, netbuy, tcpip, spx, ipx html क्या होता है hypertext markup language ठीक है tcpip क्या होता है transmission control protocol transmission control protocol और ip internet protocol ठीक है sp, ipx क्या होता है internet work internet work packet exchange और spx क्या होता है sequenced packet exchange sequenced, s-e-q-u-e-n-c-e-d sequenced packet exchange ठीक है और ipx और spx दोनों क्या होता है यह दोनों आपका networking protocol है इसमें लेकरेंगे दोनों क्या है दोनों networking protocol है ठीक है बात clear है मुद्दा clear और tcpip की बात करें इसमें कितना layer होता है tcpip इमाइक आपका 5 layer होता है 5 layers आईए उसको भी देख लेते हैं कि 5 layers क्या क्या होते है यहाँ पे हम लिखेंगे 5 layers of tcpip लिख लिजीए यह भी क्या क्या होता है पहला होता है अपका application layer कि जितना लिखवाते चलता है सब कुछ आप note down करते चलेंगे दूसरा होता है transport layer तीसरा हो जाएगा क्या network layer इसी को बोलता है internet layer तो confuse नहीं होना है दोनों same होता है network layer बोले या internet layer बोले बात एक ही है 14 वता data link layer और पांचवा physical layer तो ये पांच होते हैं किसके layers TCP IP के ठीक है और OSI वगर हमने पहले class पे परहा रखा है ठीक है तो फिर आईए इस पे question 10 के लिए रहे पूरा अच्छा इसका answer नहीं हो है answer is option C C is the right answer TCP IP जो होता है वो बहुत ही जादा common internet protocol है देखिए नाम में लगा हुआ है यहाँ पे internet protocol है यहाँ से भी आप पकर सकते ठीक है clear है बात आगे बार है next question 11 software program that allow you to legally copy file and give them away at no cost are called which of the following देखिए एक ऐसा software program के बारे में आपसे पूछ रहा है जो कि आपको allow करता है legally file को copy करने के लिए और उसको आप giveaway भी कर सकते हैं कि किसी को दे सकते हैं बिना किसी पैसे के उसको क्या बोलेंगे prob बेर, time climax tape, shareware, public domain, more than non of never दो इसका हम क्या बोलेंगे उसको बोलेंगे हम लोग do shareware और prob Espक environment हता है ठीक है और times air के बारे हम लोग बात कहलेंगे operating system है पुरा details में ठीक है आगे बढ़ते है next question 12 at what speed does telecomputed refer simply जो telecomputation होता है उसका speed कैसे measure होता है interface speed cycle per second baud rate megabyte load more than none of the above कैसे होता है वो किस speed में telecomputed आपको refer कर रहा है तो वो आपका होता है baud rate और baud rate होता क्या है baud rate होता है simply आप a specific unit होता है simply बोलें इसको तो एक specific unit होता है किसका speed rate का clear है बात baud rate question था कि at what speed does telecomputed refer that is baud rate c is the right answer clear है बात next question 13 इनका आप भी बढ़िया question है कि IP is responsible for desk communication whereas TCP is responsible for desk communication फीक है IP मतलब internet protocol TCP मतलब transmission control protocol पूछ रहा है आप से कि IP responsible है किस तरह के communication के लिए और TCP किस तरह के communication के लिए responsible है host to host process to process process to process host to host process to process node to node node to node process to process more than none of the above none of the ever तो IP जो होता है वो responsible है host to host के लिए H to H host to host communication के लिए और TCP जो होता है वो process to process communication के लिए responsible है ठीक है तो option A is the right answer ठीक है point clear बुद्दा क्लियर next question 14 a device operating at physical layer उसको क्या बोलते हैं device जो operate हो रहा है physical layer पे उसको क्या बोलेंगे bridge, router, repeater, more than none of the above, none of the above तो physical layer पे जो device operate हो रहा है उसको बोलते हैं हम लोग repeater C bridge को किसके लिए use करते हैं दो same network को connect करने के लिए थोड़ी दिर पहले मैंने आपको ये बता जाया है दो same network को और ये आप दोनों point याद रखेंगे connect करने के लिए क्योंकि अक्सर एक जामें पुछता है bridge और gateway ठीक है दो same network को connect करने के लिए और gateway का use किया जाता है दो different या dissimilar different बोले या dissimilar network को connect करने के लिए ठीक है point clear है connect करने के लिए बुद्दा clear C is the right answer next question 15 networking using fiber optical cable is done as देखिए जो networking किया जाता है fiber optical cable से किया जाता है मतलब simply आप से question ने पूछा जा रहा है कि जो optical fiber होते हैं उसके advantages क्या है उसके features क्या क्या है तो it has high bandwidth it is thin and light it is no effected to be electromagnetic more than one of the above none of the above बताइए optical fiber का advantage क्या है क्योंकि उससे networking किया जाता है तो आप जान लीजिए कि इसके पास high bandwidth होता है यह thin और light भी होता है और electromagnetic का effect नहीं होता है ठीक है तो यह तीन ओपसन आपके सही है तो D more than one of the above D is the right answer ठीक है clear है बात आगे बार है next देखिए बहुत अच्छा question है और यह question आप एकदम असानी से कर लेंगे अगर आप starting में जो हम question बताये थे mode of communication वो ध्यान से तुने होंगे तो यह question जो इस एकदम असान question है बस लिस्ता लंबाई चोराई तुरह जादा है तो इस तरह के question आपको exam में डाला जा सकता है डराने के लिए तो आपको डरना नहीं है भ्यान से पर यह term duplex refers to ability of data receiving a station to echo back a conforming message to the sender in full duplex data transmission both the sender and receiver में क्या होता है यानि कि मैंने भी थोड़ दर पहले क्या है कि discuss किया एक simplex discuss किया एक half duplex और एक full duplex पुछ क्या रहा है आप से full duplex के बारे में यहाँ पे तो आपको duplex का definition दे दिया तो इक जाम में भी इस तरीके question आपको डाल देगा कि पहला line definition देदेगा main आपको पकरना कहां से है यहां से कि full duplex data transmission में sender और receiver में क्या होता है option है cannot talk at once can receive and send data simultaneously, can send or receive data one at a time, can do one way data transmission only more than none of the above, none of the above simplex में क्या होता है कि एक सार्थ एक ही बार भेजा जाता है ठीक है, one way है उधर से receive नहीं होगा, सिर्फ यहां से अब send करेंगे half duplex में क्या होगा कि send or receive data होगा लेकिन one at a time होगा जिसमें वाकिय टोकिय का definition है लेकिन full duplex में क्या होगा कि data का जो send or receive होगा वो simultaneously होगा तो b is the right answer समझ में आ गया बात example में उन्हें क्या बताया है mobile होगया आपका, telephone होगया इसका example में क्या हो जाएगा वाकिय टोकिय हो जाएगा वाकिय टोकिय हो जाएगा ठीक है, clear है बात, समझ में आ गया न तो बस देखने में question ज्यादा लंबा चाओ रहा है, है कुछ नहीं पुरा सा common sense लगाएंगे आपका बंज रहा है वस concept को आपको clear रखता है 17, it is a self replicating program that infects computer and spread by inserting copies of itself into other executable code or document is called what self replicate यानि कि अपना copy or generate करते जा रहा है, ऐसा ये program है जो की infect करता है आपको computer को और spready कैसे होता है जब आप कोई भी data या documents को बार-बार copy कर रहे है तो अपने आप इसका एक extra copy बन जाता है, जो की executable code बे convert हो जाता है, उसको क्या बोलते है keylogger, warm, virus, cracker, more than none of the above none of the above, keylogger किसको बोलते है तो keylogger अगर हम बोले तो simply keylogger आपका एक malware भी हो सकता है या फिर keylogger आपका एक hardware भी हो सकता है ठीक है, इसका function क्या है इसका function यह है कि keypress के जो event होते है उसको record करता है यानि इसके बारे में लिखेंगे यह इसी के बारे में कि records the event of keypress जो भी आपके keyboard से button press होते है वो event को यह record करता है ठीक है, क्या keylogger और इस question का जो correct answer है वो है C virus C virus is the right answer ठीक है point clear है आगे बढ़ है, next अब पुछ रहा है कि a person, एक इंसान के बारे में जो की use करता है his or her expertise to gain access to other people computer to get information illegally or to do damage is called what यह एक ऐसा ही इंसान के बारे में जो की अपना होसियारी दिखाता है किसी दूसरे के computer का access gain करने के लिए और उसमें से कुछ data को आप illegal copy कर लिया या फिर वहां से कुछ data को चुरा लिया उसको कुछ नुकसान पहुँचा दिया वैसे लोग क्या होते है कर सकते हैं spammer किसको बोलते है जो spam भेसता है और spam क्या होता है unwanted emails होते है unwanted emails होते है unwanted बोल या फिर unsolicited emails ठीक है उसको क्या बोलते है उसको बोलते है spam और जो spam भेसता है वो spammer ठीक है समझ में आगया ना बात तो option B is the right answer next question 19 radio frequency RF propagation microwave transmission satellite transmission infrared transmission Bluetooth and Wi-Fi ये सब किसके exam पल है ये जितने भी नाम आपको दिख रहे है ये सब किसके exam पल है unguided media, guided media, optical media more than none of the ever, none of the ever आईए पहले जानते हैं हम कि guided media में क्या क्या होते है और unguided media में क्या क्या होते है ठीक है पहले हम बात करते हैं unguided media के बारे में unguided media unguided media किसको बोलते हैं तो unguided media जो आपके होते हैं वो होते हैं wireless media वो क्या होते हैं वो होते हैं wireless media और इसमें क्या क्या आते हैं तो इसमें आता है आपका radio webs तो wireless media होगे इसमें आता आपका radio webs microwaves फिर आपको हो जागा IR यानि कि infrared waves IR मतलब infrared छिक है तो unguided media कैसे होते हैं नेचर में wireless होते हैं और यही बात करते हैं guided media की तो guided media बोले तो wired media guided media कैसे किस नेचर के हैं wired media और इसमें क्या क्या आता है इसमें तीन आते हैं twisted pair coaxial cable और fiber optics cable fiber optical cable optical बोले फिर optic बोले बात एक ही अब समझ में आ गया classification guided media में तीन होते हैं क्या क्या है twisted coaxial और fiber cable fiber optical cable और इसमें क्या क्या आते हैं unguided में radio waves microwaves और infrared waves आते हैं और इसमें question में आप से क्या कह रहा है यही सब को आई में तो पूछ रहा है correct answer क्या हो जाएगा unguided media A is the right answer ठीक है अब देखिए optical fiber के आप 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 optical media कर रही है तो यह सब confusing आपको दिख जाएगा options ठीक है point clear मुद्दा clear आगे पर है next अगला question कह रहा है question number 20 कि which layer is international standard organization OSI model responsible for creating and recognizing frame boundary creating and recognizing frame boundary के बारे में आप से पूछ रहा है कौन सा layers responsible है इसके लिए यह आप से पूछ रहा है physical layer, data link layer, transport layer, network layer more than none of the above, none of the above अब देखिए OSI के जो होते हैं layers यानि कि seven layers of OSI के बारे में बात कर रहा है seven layers of OSI क्या-क्या होते है application layer session layer तीसरा sorry, दूसरा होता है presentation layer session तीसरा होता है present session layer तीसरा हो जागा session layer आपका आपका ट्रांस्पोर्ट लेयर पांचे बहुँ जागा आपका नेटवर्क लेयर चट्था data link layer और साथवा physical layer अब देखिए इसमें twist क्या है जो application है वो आपका साथवा है यह उल्टा चलता है तीक है application आपका साथवा है और पहिला क्या है physical है तो हम आपको बता रहे थे नवो one two three four numbering कर रहे थे layer का level नहीं बता रहे थे आपको ठीक है और layer के level की बात करें तो physical पहला है दूसरा data link है तिसरा network layer है चौथा transport layer है पाच्वा session layer है छथा presentation layer है और साथमा application layer है यह बात आप note down कर लेंगे और जो transport layer होता है इसी को बोलते है heart of OSI OSI का इसको heart माना जाता है किसको transport layer को जो चौथा layer है transport इसको माना जाता है heart of OSI और आपसे जो question पुछा गया है कि responsible for creating and recognizing frame boundary तो वो है आपका data link layer वो क्या है आपका data link layer B is the right answer समझ में आ गया जो भी हम लिखवा है सारे आप note down कर लेंगे और जो numbering बता है layer का वो भी आप लिख लेंगे फिजिकल पहला होता है और application साथ वा होता है ठीक है clear about next question 21 in which of the following component the information does not interact with user कौन से component में जो information है वो user के साथ interact नहीं करता है static component, dynamic component, predefined component more than none of the above, none of the above और इस question का answer हमको आप homework में बताएंगे यानि कि जो comment section है as a homework आप इसको treat करेंगे और comment section में आप इसका हमको answer बताएंगे, हर एक जितने लोग भी एक session को देख रहे हैं, हर एक student जो भी teacher student है यानि कि अभ्यरती है, सिक्षक अभ्यरती है वो इसका answer हमको comment section में जरूर बताएंगे student कर रहे हैं इसके लिए I'm sorry but हो जाता है तो comment section में आप इसका answer हमको बताएंगे आप लोग, ठीक है अग्दम जरूर से जरूर बताएंगे, एक भी लोग ऐसा नहीं है कि नहीं बताएंगे, हर एक लोग को बताना है इसका answer, ठीक है यह homework आपके लिए next 22, maximum length in bytes of an IPv4 datagram, IPv4 IP का कितने भरदन होते हैं IP के, IPv4 और IPv6 होते हैं न, अब से पूछ रहा है कि IPv4 का maximum length क्या है, 32, 1024 65, 535 512, more than none of the above और datagram is what नहीं कि maximum length बताना है IPv4 datagram का क्या है, तो वो आपका 65,535 क्या है, 65,535 C is the right answer clear है बात, समझ में आ गया point clear next अगला question आप से पूछ रहा है, फूरा छोटा कर लोगा कि which of the following statement could be valid with respect to ICMP ICMP के context में कॉन साथ statement इसमें वालिड है option है, it reports all error which occurs during transmission a redirect message is used when a router notices that a packet seems to have been routed wrongly option C, it informs router when an incorrect path has been taken, option D the destination unreachable type message is used when a router cannot locate the destination more than one of the above, none of the above ICMP, कहने का क्या मतलब है internet control message protocol, क्या का है मतलब इसका internet control message protocol के context में कौन साथ statement इसमें सही है या valid है तो देखिए, जो ICMP होता है वो क्या करता है तो वो आपका operate करता है, यगर बात करें तो यह आपका operate करता है operates at network layer जो आपका network layer होता है, वहाँ पे ICMP आपका operate करता है, यह layer number कितना होता है, यह layer number 3 होता है, ठीक है और कौन साथ statement valid इसे context में, तो a redirect message is used when a router notices that a packet seems to have been routed longly, यही इसका correct answer है, यही कि option B जो statement है, वही valid है इसके लिए, ठीक है और एक extra बात आप यह जान लेंगे कि यह जो operate करता है, वो network layer के operate करता है, और जो network layer होता है, वो layer number 3 होता है ठीक है, पूरा point clear, आगे बर है next अगला question कह रहा है कि when the mail server sends mail to other mail server, it becomes hot SMTP client, SMTP server, peer master, more than none of the web, none of the web SMTP कहने का क्या मतलब है simple mail transfer protocol simple mail transfer protocol SMTP और आप से पूछ रहा है कि जब भी mail server mail भेजता है किसी दूसरे mail server को तो वो क्या बन जाता है तो वो बन जाता है आपका SMTP client SMTP client, A is the right answer और SMTP client होता क्या है simply हम बोले, तो SMTP जो client होता है, वो organization होता है इसके बारे में लिख लिजे, छीक है SMTP client, बोलेंगे तो फिर आप साथ नहीं लिख लिख लिजे SMTP client is an organization that allows sending email using SMTP server तेखे, SMTP client जो होता है वो एक organization होता है एक संगठन है, जो की अलाव करता है email को भेजना और किसके help से SMTP server के help से तो option A जो है इसका बिलकुल सही जवाब है clear है बात, उद्दा clear, आगे बढ़ें next question 25 के रहा है कि which of the following IP addresses can be used as a loopback IP address loopback IP address में कौन सा यूज किया जा सकता है यह आप से पूछा जा रहा है और loopback IP address क्या होता है 127.0.1 127.0.0.1 B is the right answer ठीक है B इसका बिलकुल सही जवाब ठीक है clear रहा है बात तो यह रहे आपके total 25 questions और I hope कि यह question आपको अच्छे लगे होंगे और level भी आपको इसके अच्छे लगे होंगे तो जो भी लगे जैसा भी लगे comment में एक दम आप comment करके जरूर बताएंगे ठीक है एक जाम आपका नस्दीक आ रहा है date तो इसके लिए आप एक दम लगातार prepare करते रहिए subscribe नहीं कि यह भी तक चैनल को subscribe कर लीजे video और continue आते रहेगा अब कभी-कभी एक दिन गयफ हो जाता तो उतना mind नहीं कर रहा है आपको ठीक है आपको लगातार अच्छे अच्छे लेविल्स के question आपके लिए लाते रहेंगे बस आप ज़्यादा सज़्यादा वीडियो को share करते रहिए ठीक है फिर मिलते हैं अगले session में तब तक लिए थाइंगे so much bye bye take care